बात नहीं आता इतना सारी जीवन मेनत करी देवताओं को पूजा आउतियां दी यग्य करे एक जनम, दो जनम, तीन जनम और कोई देवता प्रसंद हो भी गया कभी किसी के उपर तो वो दे देगा मन में जो अब इलाशा करी हो वो अस्तू इससे अच्छा है कि अपनी मैनत करके खाओ, मैनत करने से सब कुछ मिल जाता है, वो भगवान की शर्ण में रहो और मैनत करके खाओ मेनत करने से सब मिल जाता है अन्न मिल जाता है वस्त्र मिल जाते है साइकल मिल जाती है कार मिल जाती है क्या नहीं मिलता मेनत करने से सब कुछ मिल जाता है भगवान आगे बोल रहे हैं कि देवताओं को पूजने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं तो देवताओं को प्राप्त होके भी क्या करोगे महान भोगी करोगे यहां एक पत्री थी वहां सौ अफसराएं के रहेंगी यहां एक पत्री से छुटकारा नहीं मिल रहा है परिशान हो रहे हैं लोग कोई ڈائिवर्स कोट में ले जाके खड़ा के डाइवर्स कर रहा है रोज जगडे होते हैं गरों में कलेस होते हैं एक दूसरे पर भ्रम्ज होता है बड़ा चक्कर है एक पत्नी के साथ में सुनदरता से जीवन व्यतीत हो सकता है यही पर स्वर्ण जाने की आवश्रक्ता नहीं है महान भोगों को करने ये भगवान कह रहे हैं बोलता है वहाँ तुमने कोई देवता को प्रसंद भी कर लिया और इस काबिल तुम हो गए कि देव लोग मिले तो देव लोग को मिल जागा देवताओं को इससे शरीर भी फिर करोगे क्या हुआ सुन्दर महल मांगोगे सुन्दर अफसराए मांगोगे सुन्दर शराब मांगोगे चम के ले बिमान मांगोगे और क्या करोगे इससे क्या होगा ये भी तो अंत में नश्टी हो जाता है देवताओं की वैयायू होती है उम्र होती है उनके भी शरीर नश्ट होते है उनके भी भोग विलासों का अंत होता है ये ब्रह्मांड का भी अंत होता है राख हो जाता है ब्रह्मांड राख भी नहीं दिखाई देती विलीन हो जाता है लुप तो हो जाता है महा प्रले के मुँँ में चला जाता है महा काल निदल जाता है अंतु अंतु फलमते साम भवत्य अल्प मेद साम देवान देवययो यानती मदभक्ता यानती माम अपी और अर्जुन ये देवताओं को भक्त देवताओं कोई प्राप्त होते हैं लेकिन मेरे भक्त मुझे प्राप्त होते हैं तो यह सरेष्ट है या यह सरेष्ट कोई भी व्यक्ति सरेष्ट को चुनना चाहता है इतनी बुद्धी भगवान देते हैं कि सरेष्ट क्या है और निक्रिष्ट क्या है कोई व्यक्ति के आगे यानि कुत्ते के आगे भी सड़ा बोजन रख दीजिए और ताजा बोजन रख दीजिए कुत्ता कभी सड़े बोजन को नहीं खाएगा सुवर भी नहीं खाएगा सुवर को भी ताजा बोजन चाहिए वो भी ताजा विष्ठा खाना चाहता है कल की बास ही विष्ठा नहीं इतनी बुद्धी भगवान ने सूकर को भी दिये तो मनुष्य को तो विशेस कंपूटर दिया है विशेस बुद्धी दिये यह सोच सकता है कि अच्छा क्या है बुरा क्या है स्रेश्ट क्या है निक्रिष्ट क्या है पर्मानेंट क्या है टेंप्रेरी क्या है यह सोच सकता है विचार सकता है जान सकता है कि आत्मा क्या है पर्मात्मा क्या है तो यह अच्छे बुरे का ज्ञान संसार में हो जाता है संसार तो अच्छे बुरे से बना है जब अच्छे बुर्यों का ग्यान हो जाता है तो इनसे परे जो सदे फॉर एवर इटर्नल रहने वाला स्रेश्ट है उसको पैचान लेता है इसलिए गोतम बुद्ध भगवान अपने शिश्यों को सदे यही बोलते थे कि उत्तम शर्णम गच्छाना उस उत्तम की शर्ण में जाओ यह संसार उत्तम नहीं है वो बैकुंट उत्तम है यह संसार उत्तम नहीं है संसार में दावा नल लगी हुई है कहां से उत्तम होगा संसार रोगों का घर बतलाया है शास्त्रों में कलेशों का घर बतलाया है कहां से उत्तम होगा उत्तम में कलेश थोड़ी होते हैं उत्तम में आग थोड़ी लगती है उत्तम में इर्श्या काम क्रोध मद्मो अकड जकड नहीं होती है सरलता होती है सुहिर्दता होती है मिर्दुलता होती है प्रेम मई होता है वो उत्तम है वो वैकुंट है उत्तम शर्णम गच्छामी बुद्ध भववान कहते हैं अपनी शिश्यों को उत्तम शर्णम गच्छामी बुद्धम शर्णम गच्छामी उन महापुर्शों की शर्ण में जाओ जिन्नों ने भगवान को जाना है पहचाना है बुद्ध हो गए है ज्ञान का प्रकाश जिनको मिल गया है उनको इस्पष्ट हो गया है उनके ब्रह्म निवारन हो गए है वस्तों को ऐसे ही देख लेते जैसी वे हैं हर एक नहीं देख पाता है अंदा आदमी कैसे देखेगा ग्यान प्रकाश जिसको हुआ है उसको मालूम चल जाता है कि बुरा क्या है और भला क्या है और उत्तम क्या है उत्तम शरणम गच्छामी बुद्धम शरणम गच्छामी धम्मम शरणम गच्छामी धर्म की शरण में जाओ धर्म क्या है आपकी आत्मा का सुभाव आपकी constitutional position आपकी original दशा मूल दशा मूल दशा में आप आत्मा सचिद आनंद आत्मा है आनंद में हैं ग्यान में हैं पूर्ण ग्यान में हैं पूर्ण आनंद में हैं और eternal हैं सदेव फोरेवर के लिए और आपका जो सुभाव है वो प्रेम में है प्रेम भरा अब्यावार वो आपकी original दशा है वो आपकी मूल प्रकरती है इसको अंगरी जीम बोला है constitutional position तो यह धर्म है उस धर्म की तलाश में हम नानद प्रकार के धर्म करते हैं उस धर्म को धर्म की इसको पाने के लिए उस मूल प्रकरती को पाने के लिए हमारा मूल सुभाव जो है वो ही धर्म है यह सुभाव जो आज विगड़ गया है विकार युक्त हो गया है pentaminated हो गया है material world में touch होने से काम करूद मद मोह मत्सर लिपट गये हैं लालच ऐर्षा भ्रम प्रगत हो गये हैं ब्रह्मों न गेरा है खजानों न गेरा है तो यह contaminated हुआ सुभाव ये धर्म नहीं है धर्म जो है वो हमारा ओरिजिनल सुभाव है मूल प्रकरती है उसको धर्म का है उस धर्म को प्राप्त करने के लिए हम नाना प्रकार के धर्म करते हैं जब करते हैं ध्यान करते हैं बजन करते हैं कीरतन करते हैं उस धर्म को पहुचने के बाद में हमको इसपश्ट भगवान की जलक मिल जाती है कि हम आत्मा हैं आत्म रिलाईशन तो फिर परमात्मा भगवान की दर्शन भगवत रिलाईशन है फिर हमको हमसे जो हायर है जो हमारा पिता है उसके भी दर्शन हो जाते ही उनकी जलक मिलना शुरू हो जाता है तो बुद्ध भगवान कहते हैं कि उत्तम शर्णम गच्छामी बुद्धम शर्णम गच्छामी धम्मम शर्णम गच्छामी धर्म की शर्ण में जाओ संगम शर्णम गच्छामी संग कहते हैं जा साधू का संग हो जहां सादू इकत्रित हुए हो उनके उनकी शर्ण में जाओ उनके चर्णों में प्रणाम करो उनकी सेवा में लग जाओ सादू संग, सादू संग, सादू संग कीजे लव मात्र सादू संग, भवतर लीजे संगम शर्णम गच्चामी सादों के पास कोई जाना नहीं चाहता बोलता हुआ क्या मिलेगा डॉलर मिलेंगी आइस क्रीम मिलेगी सादों के पास क्या मिलेगा हुआ चिकिन मूर्गी मिलेगी नहीं भाई सादों के पास तो ये नहीं मिलेगा सादों के पास तो तुमको परशाद तो मिलेगा खाने को शुद्ध परशाद मिलेगा बैटने को आसन मिलेगा और सुनने को हरी कथा मिलेगी जो आपका आपकी तमाम कलेशों की दवा है वो मिलेगी सादूं के पास सादू ऐसे वैद्धे मेरा भाई ने तो गाया है कि मेरो दर्द तो जब ही मिट है जब बैद सामरिया हो है मेरो दर्द तो तब ही मिट है जब बैद सामरिया हो है बुलो सामरिया वो कृष्ण का निया जब मेरे बैद बन के आए तब ही मेरे दर्द दूर हो सकते हैं प्रिवी मेरो दर्द न जाने कोई है सकी मेरा दर्द कोई नहीं जानता है संसार में सूली उपर सेज पिया की मिलनों किस भी दोए उस पिया की सेज तो आस्मान में है मेरे तो पंक भी नहीं जो मैं उड़के चली जाओं ये दर्द सिस्कियां उठती हैं दिल में नेत्रों में आसु सूग गए हैं पिया अभी तक मिले नहीं है बिरह में जल रही हूं दर्द ही दर्द है नस नस में दर्द है सरीर कापता है मेरो दर्द तो तभी मिठ है जब बैद सामरिया होएं सकियां पूछती है कि कोई बैद को बला दें कोई डॉक्टर को बला दें तू ऐसे कैसे रहती है उणी दी उणी दी से क्या रात को सोती नहीं है तो ये संत लोग जो है साधू लोग जो है भगवान के भक्त जो है ये निर्मन हिर्द होते हैं ये बैद का काम करते हैं इस संसार से संसार के कलेशों से जनम्मरण जराव्यादियों से मुक्त करते हैं जीवात्मा बुद्ध भगवान कहते हैं कि संगम शर्णम गच्छामी साधू संग में जाईए उत्तम शर्णम गच्छामी बुद्धम शर्णम गच्छामी धम्मम शर्णम गच्छामी संगम शर्णम गच्छामी संग्हम शर्णम गच्छामी यह चार बाते हैं मनश्य अवने जीवन में इन चारों बातों को धारन करें तो आवश्यो, निर्वान को, मोक्ष को प्राप्त होता है, भगवान को प्राप्त कर लेता है उत्तम कोन है? पुर्सोत्तम भगवान स्री कृष्ण उनकी शरण में जाने का इशारा है बुद्ध भगवान का बुद्ध भगवान उनके अंश अवतार है दस बड़े अवतारों में वो एक अवतार है अंत्वंतू फलमते इसाम भवित्य अल्बमेद इसाम अल्ब बुद्धी के कारण अल्ब कहते हैं थोड़ी थोड़ी बुद्धी के कारण मनुश्य लोग देवतायों की सरन में भी जाते हैं भोग मांगने लिए देवता भोग ही दे सकते हैं उनके पास कुछ और नहीं है सारी भोग भोग विलाश्चों की सामगरी देवताओं के पास है मान से मान भोग वो है भोगी महा भोगी देवता ही यह बहुत इक संसार में देवताओं की सर्ण में जाने वाले लेकिन इनका फल जो है अंत हो जाता है और फिर यह देवताओं को प्राप्त होते हैं अगर प्रेम देवताओं से हो गया तो वह और भोगों में भसते हैं यानि चोटी सी गुड की डली थी उस पर तीन-चार मक्की बैठी थी खा रही थी तब तक तो इतनी घायल नहीं हुई लिए जब बड़े गुड के डेले पर बैठी गीला भी था गुड तो वो तो उनके पंक फस गए हो पंक चिपक गए गुड में अभी उड़ भी नहीं सकती फिर इनकी दुर गती होनी वाली है फिर कोई मकडा कोई कीडा मकडा के इनको खा जाएगा उड़ नहीं पाएगा ऐसे ही वो बड़े बहान भोग हैं ये चोटे भोगों में ही इतने कलेश और इतने विगन बादा हैं इतने जंजट जमेले हैं दुख बीमारिया हैं जो दाल फुल की खाता है उसको दुख नहीं होता तकलीफ नहीं आती बीमारी शरीर में गव का एक गलाज दूद दाल फुल की फल फ्रूट लेकिन जो इन नाना प्रकार के जानवरों में रत हैं जानवरों को खा रहे हैं काट काट के चांग चांग के पी रहे हैं ब्लड उनका शराब पी रहें मदिरा पी रहें सिग्रेट पी रहें गांजा बांग चलस पी रहें का रहें ड्रक्ष हीरह है, हैरोइन, इत्या दी इनके शरीरों में अनिक वीमारी jaar इन से ही हस्पताल बरे हुएं पूरे विश्व में अस्पतालों की बड़ोतरी इनी पचास वरसों में हुई है उससे पहले कहीं दूर बड़े शेर में कोई अस्पताल होता था गाउं में कोई अस्पताल ही नहीं होते थे लोग सुखी रहते थे मृत्यू तो महा बीमारी है वो तो सब के सामने आएगी इसलिए उमहाब हो गए तो उनका अंत होता है और ऐसा अंत होता है कि कभी कभी देवताओं को भी सुर्तक की योनी माना पड़ता है ब्रक्षों की योनी माना पड़ता है ऐसा पतन होता है तो फिर ऐसी जगे जाने से मिलेगा क्या, फायदा क्या बुद्धी मानी क्या यne तो उच्च विचार नहीं हुए नहीं बुद्ध बगौण कहते हैं उत्तम की शर्न हुजाईए बुर्स उत्तμ की शर्न हुजाईए बगौण सरी कुष्णि की शर्न हुजाईए हालांकि वो सीधे नहीं बोल रहे बुद्ध भगवान नास्तिकों को लाभानुइत करने के लिए संसार मा आए जो भगवान को मानते ही नहीं ने राम को ना कृष्ण को ना बुद्ध को ना जीसस को ना मूसा को किसी को ना अल्ला को ऐसे नास्तिकों को अब करने के लिए बुद्ध भवान का अवतार हुआ उनके उपर भी भवान दया करते हैं जो भवान को मानते ही नहीं तो एक ऐसा अवतार भी अपना भेशते हैं अंसलतार से बुद्ध भवान आए उन्हें का कोई बात नहीं, तुम बैटो, ध्यान करो वो लोग किस पर ध्यान करें? करशन पर, राम पर, जीसस पर, बुद्ध पर, किस आप पर, किस पर ध्यान करो उन्हें का कोई है नहीं, सुन्न पर ध्यान करो बुद्ध वगवान की पद्धती सुन्न पर ध्यान करने की सुन्न पर पहुंशते हुए ही पूर्ण को पालेता है सुन्न बोले तो अभिलासा सुन्न स्फस्दों साथ